Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे डिज़ाइनर बोट नेक ब्लाउज़ और इसे हम बनाएंगे 36 साइज़ का। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर लाइनिंग ले लेना है और हमने मेन फैब्रिक भी ले लिया है। इसकी कटिंग पहले हम पेपर पर करेंगे, अगर आप चाहें तो डायरेक्ट फैब्रिक पर भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर शोल्डर का हाफ ले लेना है। शोल्डर है हमारा 14.5 इंच, उसका हाफ ले लेना है 7.25 इंच। आर्मोल लिया हमने 7 इंच और 1 इंच से आर्मोल के साइड पे गोलाई दे दी है। अब वे जो हमारी चेस्ट है वो 36 है, उसका फोर्थ पार्ट 9 इंच लेना है और 2 इंच मार्जिन के लिए। टोटल लेंथ हमने 14.5 इंच रखनी है, 1 इंच प्लस करेंगे मार्जिन का 15.5 इंच लेना है। वेस्ट है 30, उसका फोर्थ पार्ट लिया 7.5 इंच और 2 इंच लिया है मार्जिन के लिए। यहाँ से लाइन को ड्रॉ कर दिया है। हाफ इंच से शोल्डर को डाउन करना है। यहाँ पर नेक की बीट जो रेडी शोल्डर है वो आपको जितना रखना है उतना ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे 3 इंच लिया है। लेंथ आपकी इसकी 3.5 इंच या 4 इंच रख सकते हैं। नीचे जो बेल्ट है वो हमने यहाँ पर 3.5 इंच लिया है और जितना ऊपर का ये गैप बचा हुआ उसका सेंटर लेके इस तरीके से मार्क किया है और यहाँ पर हमें इस तरीके से शेप दे देना है नेक की। इसको हम कट करेंगे। तो जैसे जैसे हमने इसकी मार्किंग की थी वैसे ही हमने इसको कट कर दिया है। और अब ये जो पेपर है उसको हम मेन फैब्रिक पर रखकर, सॉरी लाइनिंग फैब्रिक पर रखकर कट कर दिया है। अब यहाँ पर मैंने पेपर पेस्टिंग ली है और पेपर पेस्टिंग को इस तरीके से फोल्ड करना है और यहाँ पे हम नेक को रखेंगे और नेक की एज it is marking करेंगे। तो देखिए इस तरह से पेपर पेस्टिंग पर हमने मार्किंग कर ली है। साइड से हमें वन वन इंच एक्स्ट्रा लेकर इसको कट कर देना है। इसको कट करना है। ये देखिए इस तरह से हमने इसका साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर देना है।
इसे हम लाइनिंग फैब्रिक पर ही पेस्ट कर देंगे। तो लाइनिंग फैब्रिक पर हमने इसको चिपका दिया है और अब मेन फैब्रिक को राइट साइड पर रखना है, उसके ऊपर हम लाइनिंग फैब्रिक रखेंगे और इसको स्टिच करेंगे। नेक को स्टिच करेंगे। ये देखिए, इस तरह से हम इसको कट कर देंगे एक्स्ट्रा फैब्रिक। कट लगा देना है पूरे ही नेक पर। इसको पलट देना है, कॉर्नर अच्छे से निकाल लेना है। अभी यहाँ पर हमें ये मोती वाली लेस लगा रहे हैं तो इसको हमें सिंगल फुट से लगाना है और जैसे जैसे हमारा नेक दिया हुआ है वैसे ही हम इसको स्टिच करेंगे। पूरे ही नेक पर इसी तरीके से लगा लेना है, जहाँ पे कॉर्नर आएगा वहाँ पे हमें कट करके लगाना है इसे। तो ये देखिए, इस तरह से हमने इसको स्टिच कर लिया है। यहाँ से भी इसको लॉक कर लेना है। लॉक करने के बाद नीचे के साइड हम पट्टी लगाएंगे। पट्टी की विड्थ हम 1.5 इंच रखेंगे। एक स्टिच हम पट्टी के ऊपर से करेंगे। अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। तो ये हमारे back neck ki design है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.